आप बिल्कुल देखिए सबसे बड़ी बात है कि लागातार जिस्चिस की कोशिस की जारी है किन सरकार के ओर से कि GST के देज में जो है वो पेट्रोल और डीजल के कीमत को रखा जाए लेकिन जैसे ही इस प्रस्ताव को रखा गया सभी राज्यों ने इसका बिरूत कर दिया कि GST को पेट्रोल और डीजल को GST के दायरे में ना रखा जाए क्यूंकि अगर GST को पेट्रोल और डीजल डायरे में रखे जाएंगे तो राज्यों का जो इंकम है वो कम हो जाएगा लेकिन केंज सरकार का अपना प्रस्ताव है और उनका अपना मानना है कि अगर GST पेट्रोल और डीजल को GST के दायरे में अगर आप रखते हैं तो उसमें 28 रुपिया से 30 रुपिया तक जो पेट्रोल और डीजल है उसके कीमत कम हो जाएगे लेकिन जार्खन ने भी इसका बिरोद किया उतरपरदेश ने भी बिरोद किया महराशने भी बिरोद किया लगबग सभी राज्यों ने इसका बिरोद किया है सवाल उठता है कि आखिर क्यूं राजी के जो इंकम के सोर्स हैं उसको केंद सरकार बंद करना चाहती है जहारखन की अगर बात करें तो लगातार जिस तरह से उनके पैसे काटे जा रहे हैं यह मुद्दा भी उन्हों कहा गया है कि इस मुद्दे को भी उठाए जाएंगे शर्चाओं के लिए है सवाल उठता है कि आप राज सरकार से बगएर पूचे जो पैसे आप काटे जा रहे हैं क्योंकि यह यह जो बैकलॉक है वो कई बर्शूं का है उसका अगर खामिया जा अगर इस सरकार को देनी परती है तो नुक्सान होगा इस बज़ा से कहीं दिक्कत्य हो रही है यह एक सिकायत का है और यह कहा जा रहा है कि जो कैंसर का दबाई का है उसमें 12% से हटा करके 5% करने की बात कही जा रही है कि GST कॉंसिल के इस मिटिंग में जो ही प्रस्ताव डिजल प्रट्रोल का रखा गया सभी राज्यों ने इसका बोज किया है जी और जैसे कि जानकारी मिली है अमर कि 11 कोईट दबाओं पर टैक्स छूट को लेकर 31 दिसम्बर तक अब वक्त को बढ़ाने का भी फैसला लिया जा सकता है आप बिल्कुर देखिए कोईट में जो भी दबाओं दी जाती है और खास करके अगर इससे फायदा जो इस दबाओं से हो रहा है कहां यह जा रहा है कि इसको टैक्स कम कर दिये जाएंगे, इससे पहले भी किन सरकार ने इस बात की सूचना जारी की थी, उसके स्वास्त मंतराले ने कहा था कि तक्रीबन 399 ऐसे दबाई हैं जिसको उस स्रेनी में रखे गए जिसको टैक्स नहीं लगाए चाहेंगे, चाहे व बड़ा मामला है क्योंकि सरकार को इसके लिए पन कंपनी को जो कंपनी बनाती है उसको पैसे देने पर एगे और आपको या फिर जनता को वो कम टैक्स में बेचेगी, जिस पे सरकार जो है अपना टैक्स उसमें जमा करेगी, लेकिन लगाता लिजे ये कोशिशे की जा रही उनको नुकसान ना हो, तो इस पे भी चर्चा होगी, जरकंड भी इस मुद्दा को उठा रही है, उनको भी लगता है कि जो राजी सरकार के हिस्से के जो पैसे होने चाहिए, उनको मिलने चाहिए, और आज बादल पतले को इसलिए भेजा गया है कि उनको सारे जो सिच्वे ताकि केंज सरकार हवारे उपर बुचार करे, चलिए, तो अब देखने वाली बात होगी कि जेस्टी की 45 वी इस बैठक में क्या कुछ निश्कर्स निकल पाता है, अब बने रहीगा वाने साथ अमर, अब तमाम जानकारी आप से हम लेंगे, लेकिन फिलाल आपका बहुत- वित मंत्री निर्मला सितारमन की अधक्षता में ये बैठक हो रही है, उतरप्रदेश की राजधानी लखनाओं में, और जारकन से क्रिश्री मंत्री बादल पत्रलेक इस बैठक में शामिल होने गए है, 45 वी बैठक है ये, जीस्टी की, जीस्टी कॉंसल की, कई मुदों प लाइक अंड शेर वीडियोस, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन, निउसलावन भारत, सच है तो दिखेगा